शब्सक्राइब करें हमारे मेडिकल चैनल को और बेल आइकन को दवाईए लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए किस तरह से हम पॉजटिव मानेंगे विडाल टेस्ट करा लिया है और इस वीडियो में आप सभी कोई कन्फीजन किलियर करने वाला हूं किस तरह से हम पॉजटिव मानेंगे विडाल टेस्ट को कितने टाइटर पर हम इसे पॉजटिव मानेंगे पर इस वीडियो को अन्तर तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो में आपके कफिस सारे ऐसे कंफीजन से वो क्लियर करने वाला हूं सबसे पहले समझ लेते हैं बिडाल टेस्ट क्या यह accurate टाइफोड यानि मौती जरा के वारें बताता है यह नहीं यह यह बिडाल टेस्ट है कैसा बिडाल टेस्ट है जो अन्य बिमारियों की बजह से कवी कवार positive आजाता है इसलिए इसे false test भी कहा जाता है यानि कि यह accurate टेस्ट नहीं है मान लीजिए कि बिडाल टेस्ट हमने कराया और पिडाल टेस्ट को कोई symptoms नहीं है विल्कुल भी तो यह गलत भी आ सकता है तो इसके अलावा फिर हमें culture इस्टूल culture पर गराना पड़ता है तो उससे हमें idea लगता है कि patient को बिडाल है या नहीं है या फिर टाइफी डॉट होता है उसे भी हम करा सकते हैं बिडाल टेस्ट एक accurate जानकारी हमें नहीं देता है लेकिन ठीक टक यह जानकारी हमें दे देता है हमें एक आइडिया देता है कि patient को टाइफोई मौती जरा है या नहीं है सबसे पहले समझ लेते हैं antigen o मानके चलिए कि हमारे blood में हमारे body में टाइफोईट का infection गया जो सालमुल पहला टाइफी जिसे हम कहते हैं यह infection जब जाएगा तो हमारे सरीर के अंदर क्या होगा antibodies produce हो जाती है उस वेक्टिरिया के खिलाफ जब हम इससे test को कराते हैं तो हमें पता लग जाता है कि कौन सी antibodies produce होई है जो antibodies produce होई है उसी को यहां पर हम मार्क कर देते हैं ऐसे समझ लेजिए जैसे अवी IgG IgM antibodies टेस्ट चल रहा है इसी प्रकार से लगवग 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 ही है तो यह test हमें कब positive माना है माल लीजे one is to twenty one is to forty तक आ गया प्लस प्लस इसका मतलब है कि यह test negative है ठीक ह को रिपोर्ट उसकी नॉर्मल आ रही है लेकिन उसको symptoms है उसको लक्षड है टाइफॉइड के जैसे हाथ पेरों में दर्द होना हलका फुलका फीट में दर्द होना भूग नहीं लगना कम जोरी होना उसके body पर उसके सरीर पर उसके especially chest पर छोटे-छोटे लाला डाने आना बुखार बहुत ज्यादा तेज आना फिर उतर जाना ठीक है इस तरह से step bladder fever जिसे हम कहते हैं इस तरह से बुखार इस प्रिशंट के ऐसे लक्षड में देखने को मिलते हैं सर में दल्ध होना कफी सारे ऐसे इसके लक्षड होते हैं तो इस प्रिशेंट को हम कहते हैं क्लिनि कि अगर इस test में वं इस- generous तक प्लस आता है तो इस test को positive माना जाता है drinking इस doubly टू है कि यह positive test है इसके साथ में यह जितना आगे जाता जाएगा उतनी की इस बिमारी की बढ़ती जाएगी और उतना ही heavy treatment पिशेंट को देना पड़ेगा तभी पिशेंट ठीकोगा इसके बाद antigen H ये दोनों लगवग लगवग साथ में ही positive आते हैं और अगर ये 1-80, 1-60 तक आता है इसका मतलब है कि पिशेंट को confirm typhoid है इससे ज़्यादा confirm करने के लिए हम culture करा सकते हैं टाइफी डॉट करा सकते हैं और CBC भी करा सकते हैं जिसमें WBCs count कम हो जाता है पिशेंट का typhoid infection हो सकता है लंबी समय से पिशेंट को typhoid के infection चल रहा हो तो आज के वीडियो में आपके तीन चार confusion के लिए हो गए पहला कि अगर टेस्ट निगेटिव आ रहा है पिशेंट को लक्षड हैं तब भी पिशेंट का treatment चलेगा टाइफोएड का इसके अलावा दूसरा जो confusion था कि कहां तक इसे पॉजिटिव माने तो तो 1-80 तक अगर पॉजिटिव आता है टाइटर पर तो यह इसको पॉजिटिव मानते हैं पिलस पिलस है इसका मतलब यह पॉजिटिव आ गया है जितना सीवियर जाता जाएगा उतन लक्षर उस पर बीमारी के होंगे और उतना ही हैवी टीटमेंट उसको दिया जाएगा इसके अलावा की बात करें तो एंटिवोटिक से बेसिकली दिया जाता है और आपको प्रिवेंस क्या करने हैं प्रिवेंस के तौर पर आपको बाहर की चीज़ें तुरंत बंद कर देन हैं किसी किसी ब्यक्ती का हाथ सही स act नहीं और उसे हाथ से वह बारवार किसी चीज को काने की चीज को हमें दे रहा है तो ऐसी इंफैक्शन होनी के ज्याद होते हैं तो और आज आज आप समझ गयी होंगे बीडाल टेस्ट कि अ क्या जाता है और आज की विडियो में फिर मि कर दो आपकर कर दो!